हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को yogatmak pratilom निकालना बताएंगे कि आप किसी भी संख्या को देखकर कैसे पता करेंगे कि उसका yogatmak pratilom क्या होगा। तो फ्रेंड्स, yogatmak pratilom सीखने से पहले आपको yogatmak pratilom का अर्थ पता होना चाहिए कि yogatmak pratilom का अर्थ क्या होता है। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे लिखते हैं yogatmak pratilom, ठीक है। yogatmak pratilom का अर्थ समझ गए फ्रेंड्स, तो आप किसी भी संख्या का yogatmak pratilom निकाल सकते हैं। देखिए, yogatmak pratilom का अर्थ होता है कि जब दो संख्याओं को आपस में जोड़ा जाए और उसका मान आपका जीरो आ जाए तो वो उस संख्या का योगात्मक प्रतिलोम होगा। जैसे फ्रेंड्स, आपसे कोई पूछे कि चा-, माइनस चार का yogatmak pratilom क्या होगा, तो फ्रेंड्स आप अपना दिमाग लगा के बताएं कि हम माइनस चार में कौन सी संख्या ऐसी जोड़ें कि इसका मान जीरो हो जाए। तो फ्रेंड्स आप बताएंगे कि चार जोड़ने के बाद इसका मान जीरो होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप कहेंगे कि माइनस चार का yogatmak pratilom क्या है, चार है। या आपसे पूछे कि चार का yogatmak pratilom क्या है, तो माइनस चार है। चलिए अगला एग्जाम्पल लेके बताते हैं। जैसे एक बटा के दो है, इसका yogatmak pratilom क्या होगा फ्रेंड्स, तो इसमें आप बताएंगे कि माइनस एक बटा के दो जब जोड़ेंगे तभी इसका मान आपका जीरो होगा। तो आप कह सकते हैं कि एक बटा के दो का yogatmak pratilom माइनस एक बटा के दो है, या माइनस एक बटा के दो का yogatmak pratilom एक बटा के दो है। चलिए फ्रेंड्स, इसी तरह किसी संख्या का लेके बताते हैं आपको, सॉरी दोस्तों, किसी अक्षर का लेके बताते हैं। देखिए ये अक्षर यहाँ पे ये है, यक्स का yogatmak pratilom क्या हो सकता है, तो इसको बताएंगे फ्रेंड्स माइनस एक्स होगा, ठीक है, तभी इसका मान जीरो होगा। तो यक्स का yogatmak pratilom माइनस एक्स या माइनस एक्स का yogatmak pratilom एक्स। चलिए, यदि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा तो ऊपर कुछ क्वेश्चन लिए हैं, इसका yogatmak pratilom आप बताइए। चलिए ये बताइए आप कि एक बटा के दो का yogatmak pratilom क्या हो सकता है, तो फ्रेंड्स आप बताएंगे कि प्लस एक बटा के दो यहाँ पे लिखा है, तो इसका yogatmak pratilom माइनस एक बटा के दो होगा, ठीक है, ये आंसर होगा। माइनस तीन बटा के आठ का yogatmak pratilom क्या हो सकता है, तो आप बताएंगे कि यहाँ पर माइनस तीन बटा के आठ है, तो यहाँ प्लस तीन बटा के आठ ले लीजिए, ये इसका yogatmak pratilom हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार माइनस सात बटा के माइनस नौ का yogatmak pratilom बताना होगा तो क्या लेंगे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे माइनस सात बटा के माइनस नौ है तो इसका प्लस बना दीजिए, यानी कि सात बटा के नौ। तो देखिए फ्रेंड्स जब माइनस माइनस होता है तो माइनस से माइनस कट जाएगा, तो ये प्लस सात बटा के नौ है ना, तो यहाँ पे क्या करेंगे माइनस सात बटा के नौ आंसर बताएंगे, यानी कि माइनस सात बटा के नौ yogatmak pratilom होगा। चलिए अगले संख्या पे चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से यदि आपको क्वेश्चन मिले तो पहले इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। देखिए अंश का अंश में तीन दूना के छः, ये माइनस छः हो जाएगा, अब बटा के पाँच चौक को बीस होगा, ठीक है, यानी कि माइनस छः बटा के बीस आ रहा है, तो इसका yogatmak pratilom आप क्या बताएंगे कि क्या कर देंगे छः बटा के बीस प्लस में लिख दीजिए, यानी कि माइनस छः बटा के बीस का योगात्मक प्रतिलोम छः बटा के बीस होगा। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप किसी भी संख्या का या किसी भी अक्षर का आप योगात्मक प्रतिलोम बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।